साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देखा हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूं तो हमारे देश में तमाम तरह के मुद्दे इस समय ज्वलंत हैं, चाहे ज्ञानवापी की बात करें या नूपुर शर्मा वाले मुद्दे की बात करें, हिंसा की बात करें, अग्निपथ योजना की बात करें, विकास की बात करें और चाहे रोजगार की बात करें और चाहे गरीबी की बात करें, और अभी हाल में योग दिवस हुआ उसकी बात करें। साथ ही साथ महत्वपूर्ण मुद्दा भी चल रहा है राष्ट्रपति चुनाव, जिसके लिए राजग और यूपीए की तरफ से नामांकन भी हो चुके हैं। तो ये तो रही मुद्दों की बात, पर इन मुद्दों के अलग भी कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिनका सरगर्मी तो कोई नहीं होती है, पर वो मुद्दा अहम बहुत ज़रूरी है। अहम इसलिए है क्योंकि इन मुद्दों का जो आधार है वो कहीं ना कहीं हमारी व्यवस्थाओं से जुड़ा हुआ है, हमारे विकास से जुड़ा हुआ है, हमारे सिद्धांतों से जुड़ा हुआ है, और कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अब तक नज़र में नहीं आई की जा रही हैं, नज़र में आती नहीं है, बताया नहीं जाता, और नज़र में आती भी है तो गौर नहीं किया जाता है। जी हाँ, आज हम बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा कर रहे हैं। वो विषय है कि जो अगर नौकरशाही में हमारे देश में उम्र निर्धारित होती है साठ साल और बासठ साल, कई जगह साठ साल है, कई जगह बासठ साल है, ये उम्र है नौकरशाही की। यानी आप अगर केंद्र सरकार के राज्य कर, सरकार के कर्मचारी हैं तो आपकी सेवानिवृत्ति की उम्र जो है वो पैंतीस साल की सेवा के बाद लमसम लमसम साठ साल बासठ साल मानी जाती है। ये व्यवस्था है। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा उम्र सीमा है वो सीजेआई की है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, हमारे देश के जो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, उनकी उम्र सीमा है वो पैंसठ साल रखी गई है। हालांकि उनके पद की अगर हम बात करें तो उनके पद की जो समय होता है वो लंबा नहीं होता है, अमूमन ग्यारह महीने, डेढ़ साल और कुछ को केवल छः महीने का कार्यकाल रहता है। तो इस, इसलिए उस पर चर्चा करना वैसा जरूरी नहीं है। पर यहाँ पर जो साठ और बासठ साल उम्र रखी गई है, ये चर्चा का बिंदु है। चर्चा का बिंदु यहाँ पर ये नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ कि साठ साल पर रिटायरमेंट उम्र नहीं होनी चाहिए या बासठ साल रिटायरमेंट की उम्र नहीं होनी चाहिए। बस जाहिर तौर पर बात है, जो हमारा अध्ययन और प्रयोग बताते हैं कि साठ साल के बाद जो मानव शरीर की जो क्षमता है वो धीरे धीरे कम हो जाने लगती है, चाहे सुनने की बात हो, समझने की बात हो, चलने की बात हो, क्योंकि अंग वृद्धावस्था की तरफ चले जाते हो। जब वृद्धावस्था आ जाती है तो उसके बाद उनमें उतनी क्षमता और उतनी फुर्ती नहीं रह जाती है जितनी हम युवावस्था मानते हैं। पर उसके बावजूद आप एक सबसे बड़ा पहलू ये है कि यहाँ पर हमारे देश में जो व्यवस्था है वो बड़ी अलग है। अलग व्यवस्था की अगर बात करूं तो मैं आपको बता दूं कि भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और यहाँ पर अफसरशाही से ज़्यादा राजनीति हावी है। वो भी कैसे बता देते हैं, देश में पेंशन व्यवस्था तो बंद हो गई है, पर तब भी राज्यों के विधायक, मंत्रियों और सांसदों को ताउम्र पेंशन मिलती है। और इसमें भी मजेदार बात यह है कि अगर कोई एक दिन के लिए सांसद या विधायक बन जाता है तो भी इसको जिंदगी भर पेंशन मिलती है।
और उसमें और बढ़िया बात कि अगर वो दस बार विधायक बनता है तो उसको दस बार पेंशन मिलती है, यानी दस गुनी पेंशन मिलती है। हालांकि इस पर अभी एक रोक लगाई है, वो भी पंजाब में भगवंत मान की सरकार, उन्होंने रोक लगाई। उन्होंने कहा है अगर विधायक चार बार भी विधायक बने तो उनको एक पेंशन ही मिलेगी, ये नहीं कि चार बार की पेंशन मिलेगी। ये अच्छा फैसला लिया है। इसके बाद अगर बात करें तो पेंशन को अलग, सेवानिवृत्ति की बात कर ले तो हमारे देश में औसत रिटायरमेंट की जो एज है वो साठ से बासठ साल रखी गई है। और कुछ विशेष की बात करें, मैंने आपको बताया सीजीआई की बात मैंने आपको बताई। अब बात करते हैं साठ साल में रिटायरमेंट क्यों होता है। माना जाता है साठ साल में मानव शरीर कमजोर हो जाता है, देखने सुनने की क्षमता कम हो जाती है और निश्चित रूप से आप पहली तरह क्षमता से काम नहीं कर सकते जितना आप कर सकते हैं अपनी युवावस्था में, यानी साठ साल के पहले तक। अगर हम क्षमता की बात करें, कमी की बात करें, तो जब सरकारी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु निश्चित की जाती है तो हमारे यहाँ के सांसदों, विधायकों, मंत्रियों की आयु निर्धारित क्यों नहीं होती है? क्या इनकी क्षमता साठ साल की आयु में कम नहीं होती है या साठ साल की आयु के बाद इनकी क्षमता बढ़ जाती है? जो ये बड़े बड़े विभागों में मंत्रालय पद संभालते हैं और देश में काम करते हैं अनुभव के हिसाब से, और इनकी जो क्षमता है वो साठ साल में बढ़ जाती है। भाई माना तो यही जाता है, लगता भी मुझे यही है। तो ये व्यवस्था पूरी तरह से पक्षपाती है। आमतौर पर देखा जाता है राजनीति में सेवानिवृत्ति की व्यवस्था नहीं होने से उम्रदराज जो राजनेता हैं वो बड़े बड़े पदों पर सुशोभित करते रहते हैं। बड़े बड़े जिम्मेदार पदों पर काबिज बुजुर्ग नेता राज्य की जनता के लिए उतनी ऊर्जा से काम नहीं कर पाते जितना ऊर्जा से एक युवा नेतृत्व काम कर सकता है। और लंबे समय तक बुजुर्ग नेताओं के पदों पर बने रहने की लालसा के कारण पैंतालीस से साठ वर्ष के तमाम जो युवा नेता हैं उनका हक भी खत्म हो जाता है। देश में युवा नेतृत्व की कार्यप्रणाली से संचालित होने से बच जाता है। भारतीय राजनीति में उम्रदराज नेताओं की भरमार है, जिनकी महत्वाकांक्षा पचहत्तर और अस्सी वर्ष की आयु में भी अंत नहीं हो रहा है। अगर आप अनुभवी हैं, अगर आप संरक्षक हैं, तो अपनी देश को सेवा देना चाहते हैं, संरक्षक और सलाहकार भी दे सकते हैं, वो भी निःशुल्क। पर ऐसा होता नहीं है। उनको सेवा देनी है, पेंशन भी लेनी है, लाभ भी लेना है, मंत्री पद भी संभालना है। अगर आप देशभक्त हैं और आप देश को सेवा देना चाहते हैं तो अनुभवी के रूप में, संरक्षक के रूप में, सलाहकार के रूप में दे सकते हैं, जैसी कई पार्टियों में भी शुरुआत भी हुई है। खैर उस पार्टी की चर्चा बाद में करेंगे, पहले हम इस बात को लेते हैं। और जो आंकड़ों की बात करूं तो अब की जो सत्रहवीं लोकसभा है उसमें लोकसभा की बात करें सांसदों की, तो लगभग लगभग आधे से ज्यादा सांसद पचास साल से ऊपर उम्र के हैं, यानी सारी जो है वो साठ साल की रिटायरमेंट एज में जा रहे हैं। एक सौ सतहत्तर सांसद साठ साल से ऊपर के हैं, यानी पाँच सौ तैंतालीस सांसदों में एक सौ सतहत्तर सांसद ऐसे हैं जो कि रिटायरमेंट की अवधि पूरी हो चुकी है। हालांकि राजनीतिक रिटायरमेंट होता नहीं है, पर सरकारी अगर सेवारत होते तो उनकी रिटायरमेंट हो चुकी होती, पर अब वो सांसद बने हैं और देश में महत्वपूर्ण पदों पर सुशोभित करेंगे, अपने संसदीय क्षेत्र का विकास भी करेंगे और योजना भी बनाएंगे। कैसे, वो तो अलग बात है। और लगभग लगभग एक सौ उनतीस सांसद ऐसे हैं जिनकी उम्र इकतालीस से पचास साल। यहां मैं चर्चा कर रहा हूं कि यहां पर 25 साल से लेकर और 40 साल तक के सांसद हमको नजर ही नहीं आ रहे, वो आ भी रहे हैं तो वो भी बड़े अजीब है। चलिए खैर बात भी कर लेते हैं उन 25 साल की उम्र की सांसद की। तो मैं आपको बता दूं कि जो 25 साल की उम्र की सांसद है उड़ीसा की क्योंझर लोकसभा सीट से बीजू जनता दल की सांसद हैं, उनका नाम है चंद्रानी मुर्मू। और मैं आपको बता दूं कि ये 25 साल की है जो सांसद है, सबसे छोटी उम्र की लोकसभा सांसद। आप छोटी उम्र की बात की तो बड़ी उम्र की बात भी कर लें, तो आपको बता दूं कि बड़ी उम्र की बात में यूपी के संभल सीट से समाजवादी पार्टी के सांसद हैं शफीक रहमान बर्क। और मैं आपको उनकी आयु बताऊंगा तो आप बड़ा अटपटा लगेगा कि उनकी आयु छियासी साल है, 86 इयर्स, छियासी वर्ष। बड़ा गौरतलब करने वाला मामला है कि इतनी उम्र तक लोग कैसे अब तक राजनीति में सक्रिय बने हुए हैं। क्या इनकी रिटायरमेंट की उम्र नहीं हुई है? क्या इनका काम नहीं हुआ है? और क्या ये अब भी अपने आप को युवा मानते हैं? पर युवा मानने से युवा समझने से कुछ नहीं होता है। आपकी आयु बता देती है कि अब आप युवा हैं अथवा नहीं हैं। सोच देश के प्रति सकारात्मक है, संरक्षक बन सकते हैं, सलाहकार बन सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी उम्र के हिसाब से ही काम करना चाहिए, पर ऐसा होता नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है कि सक्रिय राजनीति संन्यास लेने रिटायरमेंट की व्यवस्था के बारे में विचार किया जाना बेहद आवश्यक है। हालांकि इस मामले में भारतीय जनता पार्टी तारीफ के योग्य है। इस राजनीतिक दल ने संगठित तौर पर कुछ कठोर नियम लिए और पचहत्तर साल के जो कई नेता थे उनके पार कर चुके थे, जिनमें लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, सुमित्रा महाजन, बीसी खंडूरी, भगत सिंह कोश्यारी, कलराज मिश्र, सरताज सिंह, उमा भारती और बाबूलाल महाजन जैसे लोगों को उन्होंने राज्यपाल बना के या सर, सर, संरक्षक, हाँ, संरक्षक बना के व्यवस्थाओं पे लाया। पर, पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने कुछ को तो गुरेज किया और उनको राजनीति में मौका दिया, और कुछ को कहा कि आप संरक्षक बनिए, कुछ को राज्यपाल करके उनकी जो राजनीति है उसका विराम किया। आप सलाहकार हो सकते हैं, आप संरक्षक बन सकते हैं देश को, और देश को अपने अनुभव का फायदा दिला सकते हैं। पर यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि ये व्यवस्था लागू क्यों नहीं होती है? क्योंकि हमारे संविधान में तमाम तरह की चीज़ें लिखी हुई हैं और संविधान में तमाम तरह की चीज़ों के साथ साथ एक व्यवस्था बड़ी कमज़ोर है, और हालांकि संविधान पर प्रश्न उठाना सही नहीं है, पर यहाँ पर अगर हम उम्र की बात करते हैं तो मिनिमम आयु यानी न्यूनतम आयु तो लिखी जाती है, पर उसमें उच्चतम आयु भी लिखी होनी चाहिए, उस पर भी गौर करना होगा।
अगर ये संविधान में संशोधन नहीं होता है तो चुनाव आयोग को इस पर गौर करना होगा, क्योंकि यहाँ पर संशोधन बहुत जरूरी है कि अगर आपकी विधायक बनने की उम्र 25 साल कम से कम होना चाहिए तो आप देश की सेवा के हिसाब से 35 साल सेवा करिए। आप लगातार विधायकी लड़िए, विधायक बनते रहिए, मंत्री बनते रहिए, सेवा करते रहिए, और जब 60 साल होती है तो 60 साल के बाद आप अपने राजनीतिक को उसको विराम दीजिए, अन्य युवाओं को मौका दीजिए। पर यह होता नहीं है। अब उन्हें देखा जाता है संघर्ष करते करते, मेहनत करते करते जब वो विधायक बनते हैं तो उनकी उम्र 45 साल से ऊपर हो जाती है, और जब वो दोबारा विधायक बनते हैं तो उनकी उम्र हो जाती है 60 साल, और जब वो मंत्री बनते हैं तो उनकी उम्र हो जाती है पैंसठ साल। अब पैंसठ साल में जब जो पैंसठ साल के योग्य मंत्री हैं उनके लिए हम क्या कहेंगे? भाई आप 60 से बासठ साल की उम्र के हिसाब से नौकरशाही की रिटायरमेंट कर रहे हैं और आप बता रहे हैं कि हम क्यों रिटायरमेंट कर रहे हैं, क्योंकि अब आप हमारी सेवाओं के योग्य नहीं हैं, अब आप अयोग्य हो चुके हैं, अब आपकी शारीरिक क्षमता हमारे काम को नहीं कर सकती है, इसलिए आपको रिटायरमेंट होना पड़ेगा। और ये उम्र की सीमा का निर्धारण सरकारी नौकरियों में, केंद्र सरकार की नौकरी हो चाहे राज्य सरकार की नौकरी हो, यहाँ तक कि निजी सेक्टर की नौकरियाँ भी हैं, उनमें भी साठ बासठ साल में लोगों को रिटायर्ड कर दिया जाता है। उनमें तो और जल्दी रिटायर कर दिया जाता है कि वहाँ पर तो ये मानक है कि अगर आप काम नहीं कर पा रहे हैं, अगर आपकी क्षमता में कमी हो रही है, अगर आप टारगेट पूरा नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप बेहतर तरीके से काम नहीं कर पा रहे, तो हो सकता है कि आपको पचास साल में रिटायरमेंट दे दे, क्योंकि वहाँ पर कोई मानक नहीं है, ना कोई न्यूनतम अर्हता है। पर यहाँ पर जब हम बात केंद्र सरकार की, राज्य सरकार के कर्मचारियों की करते हैं तो वहाँ पर साठ और बासठ साल की उम्र बताई गई है कि आपको रिटायरमेंट लेना है। पर यह उम्र राजनेताओं के लिए क्यों नहीं होती है, मंत्रियों के लिए क्यों नहीं होती है, विधायकों के लिए क्यों नहीं होती है, सांसदों के लिए क्यों नहीं होती है? भाई अगर आप सेवा करना चाहते हैं तो फिर युवा सांसद भी तो आ रहे हैं, युवा विधायक भी तो आ रहे हैं। ऐसा क्या जरूरी है कि आप 80 साल से ऊपर की उम्र में आप देश के बड़े-बड़े पदों को सुशोभित कर रहे हैं? ऐसी क्या जरूरी है कि आप 75 साल की उम्र में देश के बड़े-बड़े पदों पर कामकाज कर रहे हैं? ठीक है, मैं मानता हूँ कि आपने संघर्ष किया और उच्च पद पर पहुँचे, पर उच्च पद के पहुँचने के साथ साथ आपको यह भी देखना है कि हम किस पद पर हैं और हमारी उम्र सीमा क्या है। अगर हम 60 साल के, बासठ साल के इंसान को, मानव को ये बोलते हैं कि अब आप सरकारी सेवा के योग्य नहीं रहे, तो आप राजनीति के योग्य कैसे हो गए हैं? ये बात मेरी समझ से बाहर है और इसलिए आज ये मुद्दा रखा गया है कि ये मुद्दा बहुत आवश्यक है। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी ने ऐसी व्यवस्था की है और संगठनात्मक जो संगठन में अपने स्तर पर भी इस तरह की व्यवस्था की गई है कि जिलाध्यक्ष, मंडल अध्यक्ष बनाया जाए तो उसकी उम्र 35 से 40 45 साल तक रखी जाए।
ये नहीं कि कोई भी मंडल अध्यक्ष है, बड़ा संगठन का बड़ा पदाधिकारी है तो उसकी उम्र पचपन साल से ऊपर हो। ये वहाँ व्यवस्था की गई है, पर यह व्यवस्था अन्य पार्टियों में नहीं है। और अगर भारतीय जनता पार्टी में भी है तो अभी उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। हालाँकि उन्होंने अपने बड़े बड़े उम्रदराज नेताओं को इतिश्री कह दी है और उनको संरक्षक के रूप में, सलाहकार के रूप में लगातार पार्टी से उनका अनुभव लेते रहते हैं अलग अलग कामों के लिए अलग अलग विषयों के लिए, पर उनकी जो सक्रिय राजनीति है उस पर विराम लग गया है। राज्यपाल होने के बाद, तमाम व्यवस्थाओं के बाद और उसके बाद उनका अनुभव लेते रहते हैं, पर उनको सक्रिय राजनीति में अब ना सांसदी का टिकट मिलता है, ना विधायकी टिकट मिलता है। और ये व्यवस्था ठीक भी है। मैं बीजेपी के इस मामले में तारीफ करूँगा और उनका एक कदम तारीफ योग्य है कि इस तरह व्यवस्था होनी चाहिए। पर साथ ही साथ यहाँ पर कदम चुनाव आयोग को भी उठाना पड़ेंगे। चुनाव आयोग जैसे अपराधियों के राजनीति में एंट्री खिलाफ है, तमाम तरह की गाइडलाइंस बनाता है, तो यहाँ पर चुनाव आयोग को ये गाइडलाइंस ये भी बनानी चाहिए कि अगर आपकी उम्र साठ साल है तो आप साठ साल के बाद विधायकी या सांसदीय चुनाव नहीं लड़ सकते। और जब आप विधायकी सांसदी नहीं लड़ेंगे तो ज़ाहिर तौर पे आपको मंत्रालय भी नहीं मिलेगा। अगर आप साठ साल के हो गए हैं और सरकारी सेवारतों को साठ साल के बाद रिटायरमेंट दे दिया जाता है, तो अब आपकी भी रिटायरमेंट की उम्र की सीमा है। अगर वो सरकारी कर्मचारी सेवा के योग्य नहीं है तो आप भी सेवा के योग्य नहीं है। अगर वास्तव में आप देश की सेवा करना चाहते हैं तो संरक्षक के रूप में, सलाहकार के रूप में, अनुभवी के रूप में आप सेवा कर सकते हैं। युवाओं को मौका देना है, युवा विधायक बनाने, युवा सांसद बनाने हैं। आप अनुभव के रूप में जुड़े हो, जो अनुभव और युवा शक्ति देश में साथ काम करेगी तो हमारा भारत जो है विश्वगुरु बनने का सपना देख सकता है। ये बहुत आवश्यक है इस चीज में। और साथ ही साथ जो आंकड़े हैं वो आंकड़े भी यही बता रहे हैं कि आने वाले समय में भारत की युवा आबादी साठ से सत्तर प्रतिशत होगी। और ये आंकड़े हवा में नहीं है, ये एक रिपोर्ट है और रिपोर्ट के मुताबिक ये बताया गया है कि 2030 तक भारत की आबादी चीन से ज़्यादा होगी और भारत में युवाओं की जो जनसंख्या है वो लगभग लगभग साठ से पैंसठ फीसदी होगी युवाओं की। और निश्चित रूप से युवाओं के कंधों पर देश का भविष्य निर्भर करता है, विकास निर्भर करता है, युवा ही देश के कर्णधार हैं। तो निश्चित रूप से जब युवाओं की संख्या इतनी बड़ी होगी तो सारे युवाओं के लिए नौकरी और व्यापार ही जरूरी नहीं है, युवाओं को राजनीति में भी सक्रिय मौका देना पड़ेगा। और ये मौका तब दिया जाएगा जब हमारे देश के महत्वाकांक्षी कुछ नेता अपनी अपनी कुर्सी को छोड़कर अनुभवी संरक्षक और सलाहकार के रूप में देश सेवा करेंगे। जब वो स्वयं कहेंगे कि हम साठ साल के हो चुके हैं, पैंसठ साल के हो चुके हैं, हम राजनीति करना नहीं चाहते हैं, अब हम सांसद विधायक मंत्री बनना नहीं चाहते हैं, अब युवाओं को मौका दें, तो पार्टियों को भी अपने उम्मीदवारों में युवाओं को मौका देना पड़ेगा।
चाहे वो महिला हो और चाहे पुरुष हो। और जब हम युवाओं को मौका देंगे तो निश्चित रूप से युवाओं ही चुन के आएंगे। कि जब आप पद छोड़ देंगे, जब आप खुद कहेंगे कि हमको राजनीति में अभी नहीं करना, हमारी उम्र हो चुकी है, हमारी क्षमता में कमी आई है, युवाओं को मौका देना चाहिए। जब आप युवाओं को, जब अपना पद आप खुद छोड़ देंगे, जब आप अपनी महत्वाकांक्षा को त्याग कर सही देश सेवा के रूप में काम करेंगे, तो निश्चित रूप से जब तो युवाओं को पार्टी उम्मीदवार के रूप में उतारेगी और वही युवा आगे जाकर विधायक भी बनेंगे, सांसद भी बनेंगे, मंत्री भी बनेंगे, केंद्रीय मंत्री भी बनेंगे और प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति भी बनेंगे। ऐसा क्यों होता है कि हमारे देश में उम्र दराजों को ही प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति कुर्सी पर दिया जाता है? अगर हम और तुलना से देशों से तुलना करें तो वहां पर युवा लोग हैं। मैं यह नहीं बोलता कि अनुभवी लोग खराब होते हैं या उनके अंदर ज्ञान की कमी कमी होती है, पर मेरा यहाँ पर मुद्दा केवल एक ही है कि जो उम्र होती है, अगर आप बहुत एक्टिव हैं, बहुत सक्रिय हैं, अगर आपकी शारीरिक क्षमता पूरी रूप से ठीक है, तो भी साठ साल पैंसठ साल राजनीति पर्याप्त है, इतना विकल्प पर्याप्त है। पर सत्तर साल, पचहत्तर साल, चौरासी साल, छियासी साल, अठासी साल, इस साल, इस, इस उम्र के पड़ाव पर, इस उम्र में राजनीति मुझे समझ में नहीं आती। अगर आप वास्तव में देशभक्त हैं, आप देश सेवा करना चाहते हैं, तो संरक्षक, सलाहकार और अनुभवी के रूप में अपने ज्ञान दें, अपनी सेवाएं दें। युवा जोश और अनुभवी व्यवस्था आने वाले समय में भारत को बहुत लाभ देगी। इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं केवल और केवल सरकारों से, पार्टियों से और साथ ही साथ जनता को भी कहना चाहूंगा कि युवा उम्मीदवारों अगर कोई खड़ा होता है तो युवाओं को तरजीह दें। रिकॉर्ड देखें, अगर रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और सामान्य वर्ग से भी है, बहुत बड़ा बाहुबली नेता नहीं है, तब भी उसको चुनें, क्योंकि जब आप युवाओं को चुनेंगे तभी आपकी समस्याओं का समाधान होगा। समाधान चाहते हैं, अपनी समस्याओं में कुछ विकल्प चाहते हैं, अपने देश को आगे बढ़ते देखना चाहते हैं, तो पहल आपको भी करनी होगी। साथ ही साथ मेरा एक निवेदन चुनाव आयोग से भी है कि कुछ ऐसी व्यवस्था बनाई जाए जिससे आने वाले समय में इस पर लगाम लगाई जा सके। और हमारे जो महत्वाकांक्षी नेता हैं उनसे भी मेरा निवेदन है कि वो युवा शक्ति को आगे बढ़ाने के लिए अपने महत्वाकांक्षा को छोड़ें और देश सेवा को अनुभवी सलाहकार के रूप में निभाने का प्रयास करें। और जब युवा शक्ति ही आगे बढ़ेगी, युवा सांसद, युवा विधायक आगे आएंगे, मंत्री बनेंगे, सेंट्रल के मंत्री बनेंगे, बड़े-बड़े विभागों में अपनी भूमिका निभाएंगे, निश्चित रूप से हम विश्वगुरु बनने के सपने को साकार कर सकेंगे। क्योंकि आज के समय में हम देखते हैं युवा सरकारी नौकरी में जाता है, प्राइवेट नौकरी में जाता है, व्यापार में जाता है, पर अमूमन देखते हैं युवा ये नहीं बोलता है कि हमको राजनीति में जाना है, क्योंकि उसको लगता है कि जो पुराने लोग बैठे हुए हैं वो हमको आगे ही नहीं बढ़ने देंगे। तो पुराने लोग आगे बढ़ने भी देंगे और पुराने लोग आपको मौका भी देंगे। इस व्यवस्था को, इस धारणा को मन से हटाना है और पुराने लोगों से, हमारे बुजुर्ग लोगों से, हमारे वरिष्ठ जो नेता, विधायक, मंत्री और जो हमारे वरिष्ठ राजनेता हैं, उनसे मेरा कहना यही है कि अब उम्र किस पड़ाव पर देश सेवा की भावना को सलाहकार संरक्षक के रूप में पूरी करें और युवाओं को मौका दें, क्योंकि युवा जब आगे बढ़ेगा तभी हमारे देश का विकास हो सकेगा। मैं यहाँ पर किसी की क्षमता पर, किसी की ऊर्जा पर, किसी की व्यवस्थाओं पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगा रहा हूँ। मेरा कहना केवल एक है कि जब रिटायरमेंट की उम्र सरकारी व्यवस्थाओं में निर्भर है, निर्धारित की गई है, तो ये उम्र राजनीति में भी निर्धारित होना बहुत आवश्यक है। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।